युगे युगीन भारत राश्चिय संद्रहाले दुनिया का सबसे बड़ा संद्रहाले बनने के लिए तैयार है लोवर संद्रहाले वर्तमान में 73,000 वर्ब मीटर के प्रदर्शनी स्थान के साथ दुनिया का सबसे बड़ा संद्रहाले है हाना कि भारत के दिल्नी में युगे युगीन भारत राश्चिय संद्रहाने में एक दशमलव एक साथ लाख वर्ग मीटर का प्रदर्शनी स्थान होने की उम्मीद है जो इसे दुनिया का सबसे बड़ा संद्रहाने बना देगा युगे युगीन भारत राश्चिय संद्रहाने अभी भी निर्मारा धीन है जो एक दशमलव एक साथ लाख वर्ग मीटर के व्यापक शेत्र को कवर करता है जिसमें नौ सो पचास कमरे एक बेस्मेंट और तीन मन्जिलों में फैलि हुए है संद्रहाने दिल्ली के उत्तरी और दक्षिनी ब्लॉक में स्थित होगा जिसका उप्योग वर्तमान में भारत सरकार द्वारा किया जाता है संद्रहाने में आठ विश्यगत खंडों को प्रदर्शित करने की योजना है जो पूरे भारत से कला, इतिहास और संस्कृती का सम्रिध संद्रा प्रदर्शित करेंगे विश्यगत खंडों में शामिल है प्राचीन भारतिय ज्यान मध्ययुगीन योग आधुनिक भारत कला विज्यान और प्रोद्योगी की धर्म और दर्शन स्वतंत्रता संद्राम समसाम एक विश्व उम्मीद है कि संद्रहाने भारत और दुनिया भर से लाखो आगन्तुकों को आकर्शित करेगा संद्रहाने को बनाने में लगभग दो हजार करोड रुपे की लागत आने का अनुमान है संद्रहाने दो हजार पचीस में पूरा होने वाला है अंतरद्रिष्टी युगे युगीन भारत राश्चिय संद्रहाने का विकास एक रोमाचक और महत्वपूर्ण उपक्रम है संद्रहाने सांस्कृतिक विरासत को संद्रक्षित करने और जन्ता को इतिहास और कला के बारे में शिक्षित करने में महत्वपूर्ण घूमी का लिभाते है दुनियों का सबसे बड़ा संद्रहालय बनाकर भारत का लक्ष अपनी सम्रिद और विविद सांस्कृतिक विरासत को वैश्विक मंच पर प्रदर्शित करना है इस तरह के बड़े पैमाने के संद्रहालयों में बड़ी संख्या में परियतकों और विद्वानों को आकर्शित करने की क्षमता होती है जो परियतन उद्योग के विकास में योगदान करते हैं और सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा देते है संग्रहाने के विश्यगत खंड संभवता आगंतकों के लिए एक व्यापक और गेहन अनुभव प्रदान करेंगी, जिससे उन्हें भारत के इतिहास, कला और संस्कृती के विभिन्न पहलों को गहराई से जानने का मौका मिलेगा. इसके अलावा, ऐसा भव्य सांस्कृतिक संस्थान राश्चिय गौरव और एकता की भावना को बढ़ावा दे सकता है, क्योंकि यह देश की उपलब्धियों और मानव सभ्यता में योगदान का जश्न मनाता है. यह परियोजना भावी पीडियों के लिए अपनी सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित और बढ़ावा देने की भारत की प्रतिबंधता को भी दर्शाती है. कुल मिलाकर, युगे युगीन भारत राश्चिय संद्रहा ने एक महत्वा कांशी परियोजना है, जिसमें वैश्विक मील का पत्थर बनने, भारत की सांस्कृतिक प्रमुकता को बढ़ाने और दुनिया भर के लोगों के लिए मानव इतिहास और रचनात मक्ता की समझ को स इतिहास और संस्कृति का एक सम्रिद संद्रह प्रदर्शित करेगा और इसके एक प्रमुक संस्कृतिक मील का पत्थर बनने की उम्मीद है जल्द ही दिल्ली में और ये भी आप लोगों के लिए खुशकपरी होगी, दुनिया के लिए भी खुशकपरी होगी